दोस्तों ओम नमः शिवाय, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं 29 जनवरी से 4 फरवरी 2024 के धनु राशिफल के बारे में। धनु राशि के लोगों के लिए यह सप्ताह कैसा होगा, इस सप्ताह में कौन ग्रह कहां स्थित होगा, कौन से महत्वपूर्ण योग बनेंगे और आपके जीवन को किस तरह से प्रभावित करेंगे, जानेंगे सभी बातों के बारे में। दोस्तों आगे बढ़ें इससे पहले आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। दोस्तों ग्रह और नक्षत्रों की स्थिति के हिसाब से यह सप्ताह आपके लिए काफी अच्छा रहने वाला है। इस सप्ताह में यानी 1 फरवरी को ग्रहों के राजकुमार और बुद्धि के दाता मकर राशि में गोचर कर रहे हैं, जहां पहले से ही सूर्य ग्रह विराजमान है, इसलिए मकर राशि में बुधादित्य योग बनेगा, यानी आपके दूसरे भाव में, धन भाव में बुधादित्य योग बनेगा। तो ऐसे में धन धान्य में अच्छी वृद्धि होगी, अटके हुए कार्य पूरे होंगे। इसके साथ ही मेष राशि में चंद्रमा और गुरु की युति से गजकेसरी योग भी बनेगा, जो आपके लिए काफी फायदेमंद साबित होगा। कुंभ राशि में शनि के विराजमान होने से शश योग का निर्माण हो रहा है और शनि की विशेष कृपा दृष्टि यहां आपके ऊपर है। ज्योतिष में बुध महाराज को बुद्धि और वाणी का कारक ग्रह माना जाता है और कुंडली में बुध मजबूत हो तो जीवन में सभी तरह की सुख सुविधाएं प्राप्त होती हैं, अच्छा स्वास्थ्य मिलता है, अच्छी बुद्धि मिलती है और व्यक्ति को उच्च ज्ञान प्राप्त होता है, जिसका प्रभाव व्यक्ति को अपने व्यापार में, व्यवसाय में भी प्रभावी फैसले लेने में मार्गदर्शित करता है। और इसके विपरीत यदि बुध महाराज अशुभ ग्रह जैसे राहु, केतु, मंगल के साथ बैठे हों तो जीवन में अनेक प्रकार की समस्याएं आती हैं। और मंगल ग्रह के साथ बुध युति करता है तो जातक में बुद्धि की कमी देखने को मिलती है। स्वभाव से आवेगी यानी आक्रामक, अचानक से गुस्सा बढ़ जाता है। और धनु राशि के लिए बुध आपके सातवें और दसवें भाव के स्वामी हैं और यहां आपके धन भाव दूसरे भाव में गोचर कर रहे हैं। तो ऐसे में बुध की यह स्थिति धन लाभ और खर्चे दोनों लेकर आ सकती हैं, इसलिए यहां आपको अपने खर्चों पर पूरा फोकस रखना होगा। और यहां मंगल और शुक्र आपकी ही राशि में विराजमान है, यानी धनु राशि में लग्न भाव में, जो आपके लिए काफी फायदेमंद साबित होंगे।
इस दौरान इस राशि के जो लोग अविवाहित हैं, शुक्रदेव की कृपा दृष्टि उन पर बनेगी, विवाह के योग बनेंगे, घर परिवार में खुशियां होंगी, प्रेम जीवन मजबूत होगा और दाम्पत्य जीवन में भी खुशियों का आगमन होगा। आपके पंचम भाव में देवगुरु बृहस्पति विराजमान है, जो कि ज्ञान और धन के कारक है। तो ऐसे में आपके ज्ञान में वृद्धि होगी, प्रेम जीवन में मधुरता आएगी और इस दौरान आपको अपनी संतान की ओर से भी कोई सुखद समाचार प्राप्त होगा। पारिवारिक खुशियां बढ़ेंगी। यह समय छात्रों के लिए बेहद अनुकूल होगा। गुरु की कृपा से आपके द्वारा की गई मेहनत सफल होगी, अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे। गुरु की दृष्टि यहां लाभ भाव पर होगी, जिससे लाभ के अच्छे अवसर मिलेंगे। आपको अपने कैरियर में, व्यापार में, व्यवसाय में अच्छा लाभ प्राप्त होगा। मित्रों का भी सहयोग मिलेगा और यहां आपको परिवार का भी सहयोग मिलेगा। तो देवगुरु बृहस्पति की कृपा दृष्टि आप पर बनी रहेगी। कर्मफलदाता शनिदेव तृतीय भाव में है, यानी तृतीय भाव में शश योग बना हुआ है। ऐसे में भाई बहनों का पूरा सपोर्ट मिलेगा। साहस में, पराक्रम में वृद्धि होगी। धार्मिक क्रियाकलापों में आपकी सहभागिता होगी। अध्यात्म की ओर झुकाव होगा और यहां भाग्य का भी पूरा साथ मिलेगा। पिता का, गुरुजनों का पूरा सपोर्ट मिलेगा। शिक्षा में भी अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे। कठिन परिश्रम करना पड़ेगा। कई बार कार्य का अतिरिक्त दबाव आपके ऊपर होगा, लेकिन आप जिस कार्य को करेंगे जोश और जुनून के साथ पूरा करेंगे, यानी आपके अंदर ऊर्जा का स्तर उच्च होगा। तो ऐसे में आपकी मेहनत रंग लाएगी और कर्मफलदाता शनिदेव कर्मों के हिसाब से फल देते हैं, लेकिन इनका प्रभाव धीरे धीरे दिखाई देगा, लंबे समय तक रहेगा, जो आपको आने वाले समय में लंबे समय तक मजबूती देने वाला होगा, अच्छा लाभ देने वाला होगा। यहां राहु आपके चतुर्थ भाव में है। राहु आपको भ्रमित कर सकते हैं, तो ऐसे में अपने लक्ष्य पर फोकस रहें, लक्ष्य के प्रति केंद्रित रहें, सोच समझकर निर्णय लें, किसी के बहकावे में ना आए। यदि किसी के बहकावे में आकर कहीं निवेश करते हैं तो वहां आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है। धनु राशि के जातकों को इस सप्ताह हारिए न हिम्मत, बिसारिए न राम का मंत्र हमेशा याद रखना होगा, क्योंकि इस हफ्ते आपको जीवन से जुड़ी कुछ समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। इस सप्ताह आपके सोचे हुए कार्य थोड़ी देरी से पूरे होंगे और उसमें आपको बहुत तरह की अड़चनें आ सकती हैं। कामकाज में मिलने वाली सफलता में देरी और उसमें धीमी गति के कारण आपका मन थोड़ा परेशान हो सकता है। तो इसलिए धैर्य रखें, लगातार प्रयास करें, सफलता अवश्य मिलेगी।
परीक्षा प्रतियोगिता की तैयारी में जुटे छात्रों का मन पढ़ाई से उछट सकता है। इस सप्ताह धन की आवक बनी रहेगी, लेकिन खर्चे भी ज्यादा होंगे। यदि आपके सगे संबंधी या प्रियजन किसी बात को लेकर नाराज चल रहे हैं तो आपको खुद पहल करके संवाद करना चाहिए। अपनी गलतियों को स्वीकार करते हुए रिश्तों में सुधार लाने का प्रयास करें तो आपके लिए ज्यादा अच्छा होगा। इस सप्ताह आपका विपरीत लिंग के प्रति आकर्षण बढ़ सकता है। यदि आप किसी के सामने अपने प्रेम का इजहार करने की सोच रहे हैं तो आपको सही समय आने का इंतजार करना होगा, अन्यथा बनती बात बिगड़ सकती है। वहीं पहले से चले आ रहे प्रेम संबंध को लेकर परिजनों के साथ विवाद होने की संभावना रहेगी। इस सप्ताह जीवन साथी के साथ किसी बात को लेकर मतभेद हो सकता है। स्वास्थ्य भी खराब हो सकता है, तो ऐसे में अपने खान पान पर भी ध्यान रखना होगा। दोस्त या सहकर्मी का स्वार्थी बर्ताव इस सप्ताह आपका मन परेशान कर सकता है, तो ऐसे में संभव है आप वाहन चलाते समय भी खुद को केंद्रित ना रख पाए, इसलिए सावधानी पूर्वक वाहन चलाएं। यदि आपको किसी भी आर्थिक निर्णय को लेने में पूर्व में कोई परेशानी आ रही थी तो इस सप्ताह पूरी तरह दूर हो जाएगी, क्योंकि इस समय आर्थिक जीवन में आपको मां लक्ष्मी का साथ मिलेगा, जिससे आप कम प्रयासों के बाद भी धन की प्राप्ति करने में सफल होंगे। हालांकि इस समय आपको कोई भी गलत आर्थिक निर्णय लेने से बचना होगा, अन्यथा धनहानि भी हो सकती है। इस समय आप पारिवारिक सदस्यों के बीच पूर्व के हर प्रकार के विरोधाभास को भी खत्म करने में सफल होंगे। इससे आपके माता-पिता को और आप पर गर्व की अनुभूति होगी। यह समय काफी अच्छा साबित होगा। तो यहां आपको अनुकूल परिणाम की प्राप्ति होगी और आप अच्छा प्रदर्शन करने में सक्षम होंगे, जिससे आपका मन प्रसन्न होगा। कुल मिलाकर इस सप्ताह बनने वाले महत्वपूर्ण योगों में आपको धन की प्राप्ति होगी। मां लक्ष्मी का आशीर्वाद बना रहेगा। तो दोस्तों, ऐसी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को लाइक, शेयर।